सुप्रभात कक्षा द्वितीय बच्चों, आज है आपका हिंदी व्याकरण का टेस्ट। तो चलिए आप भी अपना प्रश्न पत्र देख लीजिए। तो देखिए अपना प्रश्न पत्र, जिसमें आपको अपनी कॉपी में फ़र्स्ट Unit Test, फिर विषय लिख लीजिएगा आप हिंदी व्याकरण, और साथ ही साथ अपना नाम लिख लीजिएगा, और उसमें आप डाल लेंगे आज की दिनांक 19 मई। और बच्चों ये प्रश्न आपका, ये प्रश्न पत्र आपका 25 नंबर का है। और देख लीजिए आपको जिसमें <clears throat> यहाँ पे लिखा है सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। तो यहाँ पे आपको जितने प्रश्न दिए गए हैं आपको सभी का उत्तर सोच समझ कर देना है। तो देख लीजिए आपका पहला प्रश्न है, आपको पहले प्रश्न में क्या करना है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे आपको पाँच प्रश्न दिए गए हैं जिनका उत्तर आपने साफ-साफ राइटिंग में लिखने का प्रयास करना है। और ये प्रश्न आपका बच्चों पंद्रह नंबर का है, फिफ्टीन मार्क्स का है। <clears throat> तो देखिए आप इसमें क है आपका प्रश्न, भाषा के रूप नाम सहित बताइए। तो आपको पहले प्रश्न में भाषा के रूप बताने हैं कि भाषा के कितने रूप हैं और साथ ही साथ उनका नाम भी बताना है। तो पहला प्रश्न लिखेंगे आप, भाषा के रूप नाम सहित बताइए। फिर ख है, बोलना और सुनना भाषा का कौन सा रूप है, ये भी आपको लिखकर बताना है कि बोलना और सुनना भाषा का कौन से रूप के अंतर्गत आता है, कौन सा रूप है। फिर गौ प्रश्न आपका, वर्णों के भेद या प्रकार बताइए। वर्ण लेटर अक्षर बोलते हैं जिन्हें, उनके आपको प्रकार बताने हैं, कितने प्रकार के होते हैं वर्ण। तो आपका गौ प्रश्न है, वर्णों के भेद या प्रकार बताइए। फिर गौ है, वर्णों के समूह को क्या कहते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वर्णों के समूह को क्या कहते हैं। और नौ नौ है प्रश्न आपका, स्वरों की संख्या बताइए। इसमें आपको स्वर स्वरों की संख्या बतानी है। तो इस तरह आपको अपने इन पांचों प्रश्नों के उत्तर कॉपी में लिखने हैं। फिर आपका दूसरा प्रश्न, दूसरा प्रश्न आपका खाली स्थान भरने को है। और यहाँ पे आपको कुछ शब्द दिए गए हैं जिनकी सहायता से आपको उन खाली स्थानों को पूरा करना है। तो यहाँ पर है आपका सबसे पहले अक्षर तैंतीस, तैंतीस में थर्टी थ्री, फिर है चार, फोर, वर्ण और अयोग वाह। तो यहाँ पर देख लीजिए आपको जो खाली स्थान दिए गए हैं, भाषा की सबसे छोटी इकाई खाली स्थान और है।
तो यहाँ पे आपको इसमें खाली स्थान भरने के लिए पहला वाक्य है, भाषा की सबसे छोटी इकाई खाली स्थान और फिर है लिखा हुआ है। तो आपको इन ऊपर देखना है कि इन पाँच में से कौन सा वाक्य शब्द यहाँ पे आएगा, <clears throat> जिसकी सहायता से आपको इस वाक्य को पूरा करना है। फिर ख है, वर्ण को खाली स्थान भी कहा जाता है। तो वर्ण को और क्या कहा जाता है वो आपको यहाँ पे ऊपर देखना है और फिर यहाँ पे लिखना है। फिर गौ है, व्यंजनों की संख्या <clears throat> खाली स्थान होती है। व्यंजनों की संख्या कितनी होती है आपको यहाँ ऊपर देख के फिर यहाँ पे लिखना है, इस वाक्य को पूरा करना है। तो इस तरह से आप इन खाली स्थानों में ये ऊपर दिए गए शब्दों को पहचान कर अच्छे से लिखेंगे। फिर देख लीजिए आप, इसमें घ है, अंग और आहा खाली स्थान कहलाते हैं। तो आपको बताया गया था अंग और आहा को क्या कहते हैं, तो आप यहाँ पे लिखेंगे अंग और आहा क्या कहलाते हैं। फिर नौ है, भाषा का प्रयोग। अब भाषा का प्रयोग कितने प्रकार से किया जाता है, तो यहाँ पे आपको उसकी संख्या लिखकर बतानी है। इसे आप यहाँ पर ही देखेंगे कि यहाँ पे कौन सा शब्द आएगा। जैसे अंग और आहा में कौन सा, अंग और आहा को क्या कहा जाता है और भाषा का प्रयोग हम कितने प्रकार से करते हैं। तो देखिए, तो इस तरह आप इन पांचों खाली स्थानों की पूर्ति करेंगे। फिर देखिए आपका तीसरा प्रश्न है, नीचे दिए गए वाक्यों के सामने सही और गलत का निशान लगाइए। तो यहाँ पे आपको पांच वाक्य दिए गए हैं जिन्हें आपने ढंग से पढ़ना है और उनके सामने यदि वो सही वाक्य हैं तो उनके सामने सही का निशान और गलत है तो गलत का निशान लगाएंगे। तो देख लीजिए आप इसमें कौ, हम पशु पक्षियों की भाषा को समझ नहीं सकते हैं। तो आपको इस वाक्य यदि सही लग रहा है तो आप सही का निशान लगाइए और यदि गलत लग रहा है तो गलत का निशान लगाइए। तो हम पशु पक्षियों की भाषा को नहीं समझ सकते हैं। फिर ख है, लिखना और पढ़ना भाषा का मौखिक रूप है। लिखना और पढ़ना भाषा का मौखिक रूप है। फिर ग है, बोलना और सुनना भाषा का लिखित रूप है। तो आप सोच समझ के इन पे सही गलत का निशान लगाएंगे कि ये सही वाक्य है या नहीं। फिर घ है, वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। और फिर ण है, हिंदी भाषा में तैंतीस स्वर होते हैं। हिंदी भाषा में तैंतीस, थर्टी थ्री स्वर होते हैं। तो आप इन्हें अच्छे से ध्यान से पढ़ेंगे, लिखेंगे और सही वाक्य के सामने सही का निशान और गलत वाक्य के सामने गलत का निशान लिखाने, लगाने का प्रयास करेंगे। तो इस तरह बच्चों, आज आप अपनी कॉपी में इन पाँचों, इन तीनों प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास करेंगे। और यहाँ पे देख लीजिए आपका जो पहला प्रश्न है वो पंद्रह नंबर का है, फिर दूसरा प्रश्न आपका पाँच नंबर का और तीसरा प्रश्न भी आपका पाँच नंबर का है। तो इस तरह आप अच्छे से इन तीनों प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में देने का प्रयास कीजिए। तो बच्चों, कर लीजिए आप अपना हिंदी व्याकरण का प्रश्न पत्र सॉल्व। ओके बच्चों, गुड लक।